तो चले शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कि कैसे गूगल क्रोम की डिस्पले लैंगोज हम चेंज करते हैं ठीक है यानि कि जैसे कि आप देख रहे हैं जीमेल और इमेजस यह लिखा हुआ है यह सब मिलब हिंदी में आएगा ठीक है तो उसके लिए हमें जाना लेफ् सारे सेटिंग ऑप्शन होगे तो हमें किसी और को नीच चाहिए हमें सिर्फ नीचे चलना है और एडवांस पर क्लिक करना है यहाँ पर देखिए कैसारे ऑप्शन आपको दे रहा है इंग्लिश हिंदी इंग्लिश युनाटेटेड स्टेट उर्दू तमिल अगर आपकोई लैंग्वेज एड़ करना चाहें यानि कि शर्फ हिंदी इंग्ली नहीं अगर आप चाहते हैं कि पेज उर्दू में खुले तमिल में खुले या फिर यह एड़ लैंग्वेज करके हम किसी और लैंग्वेज में इसे इसे पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारी एफ्रीकन यहां पर आड कर सकते हैं इसमें से जो भी जो भी लैंग्वेज आप चूज करना चाहें उसको चूज कर लीजे और यहां सही दिखिए एड का बटन इस पर क्लिक करेंगे तो यह एड हो जाएगा ठीक है तो फिलाल हम इंग्लिश चोर हिंदी में चेक कर लेते हैं कि कैसे चेंज करते हैं तो अभी यह इंग्लिश में है बाई डिफॉल्ट ठीक है अब हम चाहते हैं कि यह सारा डिस्पले जो है वह हिंदी में है तो कुछ करने की जरूद नहीं सिंपल आसानी से नीचे वाला देखिए ऑप्शन दिखर आपको हिंदी और यहां पर देखिए त्र इसले गूगल क्रोम जो है वह इस लैंग्वज में है तो हमें पहला अचे क्योंकि हम गूगल की डिस्पले लैंग्वज चेंज कर रहा है तो इस पर चेक का निशान बना दिए उसके बाद एक रिलांच का ऑप्शन देरा आपको यह ठीक है तो इसको सिंपली आप यहां से रिलांच कर दिए और रिलांच करते ही जब आप देखेंगे कि यह सारा जो है आपके सामने हिंदी में आ जाएगा सारी सेटिंग्स सब कुछ यहां पर हिंदी में देती है चीक है इस तरह से आप अपनी डिस्टे लैंगविज चेंज कर सकते हैं अब अगर आप चाहते हैं कि दुबारा से इंग्लिश में हो जाए तो फिर उसी तरीके से नीचे से जाएए यह एडवांस में बेतर लिग दिए क्योंकि आप अब हिंदी में आ रहा है तो अब नीचे चाहिए उसके बाद फिर यहां से फिर भाशा में आईए चीक है भाशा में नीचे क्लिक करिए और आपको फिर यह इंग्लिश को उप्शन दे देगा इस इसमें लिखा भीवा इस भाशा के इस इस तमाल Google Chrome यूजर इंटरफिस य आओ यह दिखे देर आपको फिर से लांच करें दुबारा से यह नहीं कि रिलांच करतें इस पर क्लिक कर दीजिए और सब कुछ वापस से इंग्लिश में आ जाएगा